हाई फ्रेंड मैं मनोज पंडे आपका स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल लर्निंग पॉइंट पर और दोस्तों सबता ही करेंट अफेर और साथ में सभी टॉपिक के अबजेक्टी कोश्चन पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथ में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर रहें जिससे मेरे आने वाली अगली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो का पहला प्रस्थन भारत का साथ परतिसत नमक किस राज्य द्वरा उत्पादित किया जाता है ऑप् प्रस्थन और तमिल नाडू भारत के सबसे बड़े नमक उत्पादक राज्य हैं दूसरा प्रस्थन भारत में कच्चे नमक का सरवाधिक उत्पादन किस राज्य द्वरा किया जाता है ऑप्शन चार एन करनाटक बिहार पस्चिम बंगाल असम एंसर नंबर करनाटक ए सई हो जाएगा करनाटक भारत के कुल उत्पादन का 60 प्रतिसा तो कच्चा नमक उत्पादित करता है तीसरा प्रस्थन और नाचल परदेश को पूर्ण राजिकार दर्जा कब मिला ओप्शन चार हैं पहला उन्नीस सो पचासी दूसरा उन्नीस सियासी तीसरा उन्नीस सातासी और चौथा उन्नीस सो अठासी तीसका उप्शन नमबर सी उन्नीस सो सतासी सही हो जाएगा बीस फरवरी उन्नीस सो सतासी को अरुनाचल परदेश को पूर्ण राज का दर्जा दिया गया इससे पहले अरुनाचल परदेश केंदर सासीत परदेश था चौथा प्रस्थन ब 2832 मीटर की उचाई पर इस्तित है चौता प्रस्न गंगा की मुख्य साखा को बांगला देश में किस नाम से जाना जाता है ऑप्शन चार है जमुना पदमा मेगना कालिंदी ऑप्शन नंबर बी पदमा सयुजगा गंगा नदी इस पदमा साखा की लंबाई 120 किलो मीटर है बं साथ में कोयर उद्दोग मुख्य रूप से किस राज्य में केंद्रित है ऑप्शन चार है करनाटक तमिलनाडू केरल और अंध प्रदेश्ट इसका ऑप्शन नंबर सी केरल सही हो जाएगा यह उद्दोग नारियल पर निर्बार है केरल विश्व के कुल उत्पादन का 60% स भाराष्ट गोवा उप्शन नंबर इसका बी केरल सही हो जाएगा थोरियम का उप्योग नाविकिया साइयत्रों में निंधन की रूप में किया जाता है आठवा प्रस्न नामचिक नामफुक कोईला किस राज्य में इस्तित है उप्शन चार है पहला सिक किम दूसरा मेगा रॉडाचल परदेश चौथा मड़ी पूट इसका उप्शन नंबर सी रॉडाचल परदेश सही हो जाएगा नामचिक नामफुक कोईला खेत्र और रॉडाचल परदेश के चांग लंग जीले में इस्तित है नौवा प्रस्न प्राइद ईपिय भारत की तट रेखा और आं भारत की कुल तट रेखा 7570 किलो मीटर है प्राई दीपिय भारत की तट रेखा 5423 किलो मीटर है जबकि आंध बान दीप समूह और लक्ष दीप की तट रेखा की लंबाई 2049 किलो मीटर है दसवा परस्न मालवा पठार मुख रूप से किन राज्यों में इस्तित है पहला मद्य परदेश गुजरात राजस्थान दूसरा है महराश्ट मद्य परदेश गुजरात तीसरा है मद्य परदेश उत्तर परदेश राजस्थान और चौर्था है राजस्थान गुजरात और महराश्था इसको आप्शन नमबर ए मद्धे प्रदेश गुजरात और राजस्थान सही हो जाएगा और दोस्तों आपके लिए प्रस्थन है इस कोस्चन से रलेटेड कि ये मालवा पठार कितने वर्ग कीलियो मेटर के छेतर में फैला हुआ है इसका आप एंसर मुझे कमेंट बॉक्स मे पताईएगा और वीडियो अगर आपको अच्छे लिए लाइक कर देजिएगा शेयर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि मैं इसी तरह गवर्मेंट एक्जाम के तैयारी के लिए सभी टाइप्स के अब्जेक्टिव कोश्चन को बनाता रहता ऑल तो आज के लिए थेंक्यू अ ऐसको झाल झाल